नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं सब अच्छे होंगे। यूपीपीसीएस के प्रीलिम्स की जो तिथियाँ है उसके पीछे टिकटिकी जो है लगातार बजने लगी होंगी। 27 अक्टूबर को प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है, मात्र कुछ दिन आपके सामने बचे हुए हैं। अब चुनौती ये बन जाती है कि हम प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए क्या इस समय रणनीति अपनाया जाए, कौन से हमें मुख्य मुख्य काम अब इस समय करने हैं और कौन सी ऐसी गलतियाँ जो हमें नहीं करनी है। यदि आप पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल तो हाई होगा ही होगा, आपके अंदर नई जिज्ञासा भी होगी कि इस तरीके से प्रीलिम्स की जो रणनीति है उसको बनाकर अंतिम पहली बार में हम क्रैक करें। जो second time, third time, fourth time या मैक्सिमम टाइम दे रहे होंगे उनके अंदर ये डर भी पैदा होगा कि हमने बहुत सारी गलतियां पहले की हैं, उन गलतियों से क्या सीखें या आने वाले समय में 27 अक्टूबर में गलतियां ना हो, ये मुख्य मुख्य ध्यान रखना आपके दिमाग में विचार आ रहे होंगे। मैं दोस्तों बताने का प्रयास इसलिए कर रहा हूँ कि इस समय जो बचा हुआ समय है, अगर आप इस समय में जो आपने अभी तक तैयार किया था उसको बेहतर तरीके से संभालने के साथ साथ कुछ उसमें एडवांस चीज़ें और जोड़ दी जाएं तो प्रीलिम्स क्वालिफाई करना बड़ा आसान बन जाता है। मैं आपके सामने बताने का प्रयास करता हूं कि इस समय सिर्फ और सिर्फ आपको 3 से 4 काम करने दिखेगा। जब हम अंतिम समय के पायदान पर चल रहे होते हैं तो हमें पूरा सब्जेक्ट नहीं पढ़ना होता है, पूरा सिलेबस नहीं पढ़ना होता है, उसे हम सिलेबस बेस्ड तैयारी कहते हैं। लेकिन एग्जाम नज़दीक आने पर उसे हमें एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी हमें करनी होती है। और एग्जाम ओरिएंटेड करने के लिए आपको यहाँ पर सबसे पहला पॉइंट है कि आपको यहाँ पर अपनी प्रायोरिटी में ये डिफाइन करना पड़ेगा कि सपोज कर लो मैक्सिमम एरिया से प्रश्न कहाँ से आते हैं। Suppose that I think you can say geography का पार्ट है, हिस्ट्री का पार्ट है या पॉलिटी का वो खंड जहां पर अच्छी एक्यूरेसी के साथ क्वेश्चन सही कर सकते हैं, या साइंस का पार्ट है। इसके अलावा जो सेकेंडरी पार्ट है जैसे कि इन्वायरमेंटल इकोलॉजी है, सेंसस है, यूपी स्पेशल है, दोनों को अलग अलग डिस्ट्रीब्यूट करने का प्रयास करना है। एक टाइमिंग में हमें उस एरिया पे काम करना है जहां पर हम ज़्यादा क्वेश्चन को सही करने की भूमिका में प्रयास कर सकते हैं। एक सेकेंड वो एरिया जहां पर कम समय भी आराम से जितने भी क्वेश्चन आते हैं 2 3 4 5 उनको सही करते हैं। जैसे सेंसस है, सेंसस को आप 3-4 घंटे में रिवीजन के फॉर्मेट में कर सकते हैं, लेकिन पूरी हिस्ट्री को 3-4 घंटे में नहीं कर सकते हैं। तो यानी सबसे पहला पॉइंट बन जाता है कि जो भी history, geography, economy, polity subject हैं जो प्रीलिम्स के एरिया में, तो वो आपको यहाँ पर आप कोर एरिया डिफाइन करना पड़ेगा। और कोर एरिया उसे कहते हैं जहां पर लगभग 70-80% क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलते हैं। जैसे अगर आप ज्योग्राफी में जाएंगे या अन्य किसी हिस्ट्री में जाएंगे, पॉलिटी में जाएंगे, तो सबका अपना अपना एक सिमिलर एरिया है जहां से लास्ट ईयर के ट्रेंड को देखकर हम ये तय कर सकते हैं कि ये कोर एरिया है, ये ज़्यादा क्वेश्चन लेके आता है या ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। तो सबसे पहली चुनौती है कि अब इस समय जो बचा हुआ समय है इसमें आप कम से कम कोर एरिया का 3 से 4 बार अभ्यास या रिविजन एक प्रकार से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। कहाँ से करनी, कैसे करना, या तो आपने किसी का बैच लिया होगा या आपने कोई नोट्स पढ़े होंगे, किताब से पढ़ा होगा, या इसके बाद अगर ये भी नहीं किया या, या आपने सब कुछ किया है, तो आप सबके लिए मैं कोर एरिया पर आपके लिए प्रीलिम्स के लिए यहाँ पर क्रैश कोर्स चल रहा है जो मंडे से लेकर फ्राइडे तक 6 बजे हम 6 पीएम पर अभ्यास करते हैं। अभी पॉलिटी की लगभग 5 से 6 क्लास होनी है, अभी 4 क्लास हो चुकी हैं, अगला 2 क्लास और होने वाली हैं। आप इससे जुड़कर भी कोर एरिया का एक फिल्म बना सकते हैं जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। ये सबके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। दूसरी बात, सेकेंड एरिया बन जाए जो आपको काम करना है वो करंट अफेयर का। करंट अफेयर एक मेजर पार्ट है जहां पर लगभग 25 से 30 या 35 प्रश्नों के बीच में लास्ट ईयर 2000 अगर 23 में निकालेंगे उनतालीस क्वेश्चन आपको यहाँ पर करंट अफेयर देखने को मिले थे। यानी 150 में से 39 क्वेश्चन करंट अफेयर कर आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि अपने आप में बड़ा कहीं ना कहीं भूमिका रखता है आपको सफलता दिलाने के लिए। जो एक साल करंट अफेयर है, चाहे आप कोई सी भी मैगजीन है, चाहे घटना चक्र घटनासार है, क्रोनिकल है या एडिटेरिया है या डिफरेंट डिफरेंट दृष्टि है, विजन है, या जितनी भी मैगजीन मार्केट में चल रही हैं देख लीजिएगा, उन सबका निचोड़ क्या है। निचोड़ है कि हम राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, वैज्ञानिक, आर्थिक या जो भी विविध प्रकार की घटनाएं हैं उनको एक साल घटनाओं को एक साथ लिंक करने का प्रयास करें। जैसे अगर आपने कोई इंडेक्सेस पढ़ रहे हो तो एक साल में कितने इंडेक्सेस अभी तक आए हुए हैं, उनका डाटा क्या है, उनका आंकड़े क्या है, उनकी रिपोर्ट्स, यानी कुल मिला के कह सकते हैं कि एक टॉपिक वाइज चीज़ों को कवर कर लेंगे तो ये प्रायोरिटी आपकी बढ़ जाए करंट अफेयर के प्रश्न को सही करने के लिए। इसके लिए मैं शाम को रोज डेली साढ़े आठ बजे साढ़े आठ पी एम पर देखिएगा यूट्यूब पर LB learning application, LV learning IAS पर ही मैं आपके सामने क्या करता हूँ, जो मेन मेन खंड है उन टॉपिकों को डिबेट करते हैं, डिस्कशन करते हैं और बेसिक से एडवांस तक जानते हैं। साथ में हम मल्टीपल क्वेश्चनों का अभ्यास भी करते हैं, तो आप इसके साथ जुड़कर बाकी एक प्रकार से कहा जाए अपने करंट अफेयर को रेडी कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट बन जाता है कि सर यहाँ पीवाई को रिवीजन, लगभग पीसीएस के ट्रेन को अगर समझा जाए तो ये आपने देखा हो घटना चक्र संपूर्ण तरीके से प्रीलिम्स क्वालिफाई करने के लिए पर्याप्त नहीं है, लेकिन उस एरिया के लिए पर्याप्त है जहां पर लास्ट ईयर के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। जैसे अगर आप पीसीएस में जाते हैं तो वहां पर आपके सामने 20, 25, 30, 40 क्वेश्चन यानी 150 में से लास्ट ईयर के क्वेश्चनों से एज इट इज या उसको कुछ मॉडिफाई करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किसी का ऑप्शन, किसी का प्रश्न, किसी का आंसर देखने को मिलता है। तो ऐसी स्थिति में आप ये 100% सही करने की भूमिका में होंगे तो आप उस दौड़ में दौड़ रहे हैं जिस दौड़ में लगातार प्रीलिम्स क्वालिफाई हो जाएगा। इसीलिए प्रायोरिटी बन जाती किसी भी स्थिति में आप यहाँ पर 100% जो पीवाई के क्वेश्चन है उनको सही करने की भूमिका में आएंगे तो तब जाके आपकी प्रीलिम्स की क्वालिटी बढ़ जाएगी करने की। इसके लिए आप घटना चक्र को हम भी आपके सामने यहाँ वीकली मैराथन करके, जैसे एक आज की जो मैराथन है शाम को 8 बजे हम लोग कर रहे हैं, देखिए किसका, इन्वायरमेंटल इकोलॉजी का। तो जो विगत 20 वर्षों के आईएएस में, पीसीएस में, आरएएस में, बीपीएससी किसी भी एग्जाम पूछे गए प्रश्न है उनका टॉपिक वाइज समायोजन करते हैं और उनको हम डिस्कशन के माध्यम से डिटेल डिस्कशन करते हैं। तो आप इसके साथ भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। साथ में तीसरा पॉइंट बन जाता है टेस्ट सीरीज का। टेस्ट सीरीज एक आपके प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए रामबाण है। क्यों? लास्ट टाइम में आप सब कुछ पढ़ पाएं, सब कुछ याद रहे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। देखिएगा इसके लिए हमें यह करना पड़ेगा, मल्टीपल क्वेश्चनों का अभ्यास करना पड़ेगा। टेस्ट सीरीज किसी भी एग्जाम क्वालिफाई तो नहीं कराती, लेकिन ये तय करती है कि आप अगर ऐसे टॉपिक से या इस टॉपिक से प्रश्न आएगा तो आप उसे इस प्र, इस प्रकार से इसको मैनेजमेंट कर पाएंगे। तो आपके वो जो दिमाग के पावर है या दिमाग की जो कैचिंग स्ट्रेंथ है या रोकने की क्षमता है उसको रिकॉल रिवाइज करने के पर्पज से टेस्ट सीरीज काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं। इसीलिए पीसीएस का एग्जाम देने से पहले आपको मैं कहूँगा कि 50 से लेकर 60 टेस्ट सीरीज लगाने का प्रयास करें। तो ये चार काम अगर चाहते हैं तो आप यहाँ, ये आपके सामने चल रहा है, ये आपके सामने चल रहा है, यहाँ पर ro aro ये हम लोग वीकेंड में ले रहे हैं जो पीसीएस प्रीलिम्स के लिए जितने क्वेश्चन है, साथ में टेस्ट सीरीज। यदि आप चाहते हैं हमारे साथ जुड़कर तैयारी करना तो कंप्लीट पीसीएस का प्रीलिम्स का, UPPCS का प्रीलिम्स का बैच भी चल रहा है, आप वहां से जुड़कर कोर एरिया के साथ साथ जो एडवांस एरिया है उसको भी रेडी कर पाएँ, यहाँ पर जो करंट अफेयर है उसको भी रेडी कर पाएँ, ये जो रिवीजन है वो आपको वहीं पर भी मिल जाए और साथ में टेस्ट सीरीज भी आपको मिल जाए। तो यहाँ पर आपको एलवी लर्निंग एप्लीकेशन पर जाना है। जैसे ही लर्निंग एप्लीकेशन जाएंगे तो वहाँ परचेज कोर्स में जाना। आपके लिए पीसीएस का प्रीलिम्स का बैच भी है, पीसीएस का प्रीलिम्स और मेंस का बैच 2024 के लिए भी अवेलेबल है। आप इसमें जाकर अपनी जर्नी को रेडी कर सकते हैं। जैसे ही यहाँ जाएंगे तो आपके सामने ये रहा पीसीएस प्रीलिम्स बैच टारगेट, यहाँ पर मात्र ये आपको यहाँ पर एट हंड्रेड रुपीज़ में सीएससी सेट का बैच यहाँ पर मिल जाएगा। दोनों बैच अगर चाहते हैं तो ये रहा आपके पास पीसीएस प्री कम मेंस का बैच। इसके अलावा टेस्ट सीरीज अभी हमने आपके सामने एक टेस्ट सीरीज मात्र मिनिमम कॉस्ट में, कोई नहीं है सर्विस चार्ज, ओनली दो सौ रुपये में। दस सितंबर से हम स्टार्टिंग कर रहे हैं। एक महीने के अंतर्गत जो पीसीएस का एग्जाम देने वाले हैं, आरओ का एग्जाम देने वाले हैं, जीएस सिमिलर एक ही आयोग करा रहा है तो उसी पैटर्न का रखा जाएगा। इसीलिए यहाँ पर हमने आपके सामने दो सौ रुपये का प्रीलिम्स का आरओ का एक टेस्ट एडवांस लेवल का स्टार्ट किया गया है। इसमें दस सितंबर में पहला टेस्ट होगा, यानी कुल मिला के यहाँ पर पंद्रह अक्टूबर से पहले पहले हम दस से ग्यारह टेस्ट आपके करा देंगे, जो अपने आप का मूल्यांकन कर पाएंगे। इसमें कंप्लीट सिलेबस का कवरेज किया जाएगा और वहां से प्रश्न बनाकर आपको यहाँ दिए जाएंगे, तो इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आपको चार काम करने हैं। अब बात आती है सर यहाँ से गलती कौन कौन सी नहीं करते हैं। पहला पॉइंट, सबसे पहले विद्यार्थी क्या करता है, यहाँ पर देखिएगा, सबसे पहला अगर विद्यार्थी क्या करता है इसके बारे में हम यहाँ समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले वो ब्रह्मांड का ज्ञान जो है यहाँ पर सोचता है कि यूट्यूब से मिल जाएगा। तो ध्यान रखिएगा कि आपको यहाँ पर कंटेंट ज़्यादा की भरमार नहीं करनी है, ऑथेंटिक कंटेंट के साथ आपको एक प्रॉपर वे में चीज़ें चाहिए। तो ज़्यादा रिवीजन करने से, यानी जो यूट्यूब पे चल रहा है कभी यहाँ कभी यहाँ कभी यहाँ, अगर आप अपने आप को लास्ट टाइम में तुमने अपने आप को समय नहीं दिया, देखिएगा, इसका मतलब आप अपने आप को निखार नहीं पा रहे हो। तपस्या हमेशा अपने आप से की जाती, तपस्या किसी और से नहीं की जाती है। तो अंतिम समय में कितना चीज़ें रोक पाना है, कितना रिवीजन करना है, कितना प्रैक्टिस करना है, कितना पीवाईक्यू पढ़ना है, ये तुम्हें खुद से करना पड़ेगा। तो किसी भी किसी के साथ जुड़कर भी प्रॉपर वे में, एक के साथ दो के साथ जुड़कर अपनी जर्नी को रेडी करिएगा। मल्टीपल एरिया पर भागने का प्रयास ना करें, पहली गलती। दूसरा पॉइंट ये बन जाता है, करंट अफेयर के लिए बहुत सारी मैगजीन आपका एग्जाम से पहले मार्केट में देखने को मिलती हैं, यूट्यूब वाले देखने को मिलते हैं, सब कुछ मिलता है। आप कोशिश करिएगा कि आप यहाँ पर जो सब्जेक्ट वाइज की जगह टॉपिक वाइज अगर मिल रहा है, मान लो अगर एक साल की आर्थिक घटनाएं एक साथ मिल जाएं तो अगर प्रश्न आएगा तो आप उसे कर पाओगे ना। ये तो है नहीं कि आज ये कर रहे हैं उस महीने का उस महीने का। अब वो monthly wise current affair ready ना करें, आप उसको डेली वाइज रेडी ना करें, आप, आप उसको yearly half yearly wise ready करें। इसलिए टॉपिक वाइज रेडी करने का प्रयास करें। तीसरा, लास्ट समय में क्या होता है कि लास्ट समय में बहुत सारे रंगीन सपनों के साथ आपके सजाए जाते हैं, जैसे पाँच सौ अति महत्वपूर्ण प्रश्न, या इसके अलावा ये दस पेजों के अति महत्वपूर्ण नोट्स देखिएगा। हम अपने ऊपर बिलीव नहीं करते हैं, हम उस नोट्सों पर लास्ट टाइम में चले जाते हैं जो एक प्रकार से कूड़ा कचरे की तरह बने होते हैं, कट कॉपी पेस्ट करते हुए। हमें वो सब चीज़ें बटोरने का प्रयास नहीं करना, तो अब नया कंटेंट भी आपको नहीं पढ़ना।
एंड फोर्थ, अपना जो यहाँ पर बचा हुआ समय है, जो टाइमिंग बचा हुआ है, उसको लगभग मैक्सिमम आउटपुट के साथ यहाँ पर आउटपुट देना है। जैसे मान लीजिएगा आप 10 से 12 घंटे पढ़ेंगे तो 10 से 12 घंटे का आउटपुट आना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि 10-12 घंटे आपने यूट्यूब की दुनिया में जाकर सोचा कि ये वाले सर जो हैं यहाँ पर आज 200 क्वेश्चन कराएंगे, ये वाले 500 कराएंगे, ये वाले 100 कराएंगे, आपने पूरा दिन आठ, आठ, दस बारह घंटे यूट्यूब पर ही निकाल दिया या दूसरे को देखने में निकाल दिया। तो ये सिमिलर ऐसी गलतियाँ होती हैं जहाँ पर नहीं करते हैं। तो यानी कुल मिला के अभी जो समय है आपको कोर एरिया कमांड करने का, इस कोर एरिया के साथ करंट अफेयर रेडी करने का, साथ में यहाँ पीवाई को रिवीजन करने का और ये टेस्ट देने का, अगर ये आप अब अच्छे से कर लेते हैं तो ये मान लीजिएगा कि आपकी जो प्रीलिम्स क्वालिफाई करने की प्रायोरिटी वो बढ़ जाएगी। तो इस चारों काम पे लग जाइएगा, कोर एरिया रेडी करें, करंट अफेयर रेडी करें, रिवीजन प्रैक्टिस पीवाईक्यू करें और साथ में टेस्ट लगाएं डेली बेसिस पर। कैसी लगी चर्चा एक बार कमेंट कर दीजिएगा। हमारे साथ जुड़ने के लिए एप्लीकेशन जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर भी हमारी क्लास चल रही है, उसके साथ डेली बेसिस जुड़कर पीडीएफ नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है वहाँ पर आपको दे दी जाती है, जिससे कि आप अपनी जर्नी को रेडी कर सकते हैं। अच्छा लगा हो तो एक बार कमेंट कर दीजिएगा और एक बार शेयर कर दीजिएगा। All the best.